हलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हमारा यूटूब चैनल चोपड़ा एजू किसन और मैं हूँ हरसाई चोपड़ा दोस्तो एम सुवज जिपमर एक्जाम कैंचल हो जाने के बाद काफी स्टुडेंट के इस प्रकार से कॉमेंट्स आ रहे हैं कि क्या नीट एक्जाम के पैटरन वा सहलेबस में भी चैन्जिंग होगी या फिर नीट 2019 के जैसा ही पैटरन रहेगा तो इस वीडियो में हम इस विशेप पर चर्चा करने वाले हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाऊंगा कि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को سब्सक्राइव करके बेल आइकोन अवस्षे करें वीडियो को लाइक वाज ज्यादख ज कोई चेंज नहीं होगा मैं इतना विश्वास के साथ इसलिए बोल रहा हूँ कि NEED से ही बाकी कोर्सेज जैसे AI, PVT यानि BVSC and AH जो वेटनरी कोर्स है और IUS कोर्स, आयरवेद कोर्स यानि BMS, BHMS, BOMS, BSMS, BNYS कोर्सेज में एडमिशन होता है और इन कोर्सेज के लिए AIMS वाजिपमर जैसा पैटरन नहीं डाला जा सकता इसलिए NEED 2020 के सेलिबस वाए एकजाम पैटरन में किसी प्रकार की कोई चेंजिंग होने की संभावना नहीं है यह है NEED 2019 के जैसा ही रहने की संभावना है अभी यह तो क्लियर हो चुका है कि AIMS वाजिपमर में एडमिशन नीट के स्कोर के थ्रू ही होगा मगर अभी यह क्लियर होना बाकी है कि एडमिशन अथोरिटी क्या रहेगी इसके लिए पहली संभावना तो यह है कि AMU वे BHU की तरह एमस वाजिपमर के इंस्टिटूशन को सेंटरल उनिवर्सिटी में काउंट करके MCC दवारा काउंसलिंग करवाई जाए या फिर दूसरी संभावना यह है कि AFMC की तरह नीट के स्कोर दवारा एमस वाजिपमर के इंस्टिटूशन के लिए एमस दिल्ली वाजिपमर पुडूशेरी दवारा स्क्रीनिंग टेस्ट लेके काउंसलिंग की जाए तो दोस्तों यह तो बाद की बात है यह तो अभी आगे देखा जाएगा कि इन में एडमिसन कैसे होगा अभी फिलाल जब एक ही एक्जाम नीट रह गया है तो आपको नीट की तयारी जोर सोर से करनी है मैं फिर से वीडियो के अंत में बता देता हूँ कि नीट 2020 के सेलेबस वा एक्जाम पैटरन में कोई चेंजिंग नहीं होगी यह नीट 2019 की तरह ही होगा और यह भी ओफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है कि नीट के स्कोर पर ही एम्स वा जिपमर में एडमिशन होगा तो बाकी कोई अपडेट मिलेगी हम आपको सुचित कर देंगे आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन प्रेस करें वीडियो को लाइक वे ज्यादा ज्यादा शेयर करें मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में तब तक लेते हैं आपसे विदा जैहिंद